Hey guys, welcome back to another video. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं EDTA anticoagulant के बारे में। तो जो EDTA anticoagulant है हम वो रूटीन hematology में यूज करते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है Ethylene diamine tetra acetic acid. तो इसका एक्चुअली मैकेनिज्म क्या होता है, ये क्या करता है, ये calcium को अपने अंदर बाइंड कर लेता है, अपने पास बाइंड कर लेता है जो ये EDTA होता है, जिसकी वजह से ब्लड में calcium बचता नहीं है। और calcium नहीं बचेगा तो पाथवे ब्लॉक हो जाएगी किसकी, कोगुलेशन कैस्केड जो होता है उसकी पाथवे ब्लॉक हो जाएगी। कोगुलेशन कैस्केड जो होता है उसकी पाथवे ब्लॉक हो जाती है। तो इस तरह से वो ब्लड को क्लॉट होने से रोकता है वाइल के अंदर। प्लस अभी कलर क्या है, कलर जो होता है नेचुरल कलर, जो वाइल्स जिसमें कलर कोडिंग होती है वो होती है lavender कलर या फिर पर्पल कलर की। ओके गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाली है lavender कलर या पर्पल कलर आप इसे बोलते हैं। CBC, जीवीपी, रेटिक काउंट, जो भी इस तरह के रूटीन hematology के टेस्ट होते हैं वो आप EDTA से करते हैं। ओके, अब गाइस ये आपने देखा होगा कहीं कहीं पे ऐसी पिंक कलर की वाइल दिखती है इस तरह की, जो आप यहाँ पे इसी में देख पा रहे हो, वो, वो सेम होता है एक्चुअली। ये both are equal and same, सब चीज सेम है, बस ब्लड बैंक के लिए स्पेसिफिक होती है वो, उससे क्रॉस मैचिंग वगैरह की जाती है। ये जो ये वाली कलर की होती है, पिंक कलर की होती है जो, ठीक है। अब गाइस सॉल्ट के जो ये EDTA salt है हमारा, उसके कुछ वेरिएंट्स होते हैं या फिर टाइप्स होते हैं। पहला है dipotassium EDTA, tripotassium EDTA, disodium EDTA। Okay, तो यहाँ पे समझते हैं कि सबसे प्रेफर्ड वाला जो अगर EDTA मैं पूछूं तो वो कौन सा है, तो वो है डाइपोटेशियम EDTA। ठीक है, मोस्ट कॉमन या फिर मोस्ट प्रेफर्ड EDTA जो है वो है डाइपोटेशियम EDTA। तो फ्रेंड्स जो ट्राई पोटेशियम EDTA है ना, वो श्रिंकेज करता है रेड सेल्स की, मतलब रेड ब्लड सेल है वो श्रिंक हो जाती है। थोड़ा सा ये हाइपर ऑस्मोटिक टाइप का है, तो इसे हम यूजुअली अवॉइड करते हैं। इसके अलावा वो जो ट्राई पोटेशियम EDTA है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, यूजुअली वो लिक्विड फॉर्म में होता है, तो वो वॉल्यूम्स भी थोड़ा डाइल्यूट कर देगा जो हमारा ब्लड है। अब नाउ थर्ड नंबर का जो है वो है डाई सोडियम EDTA। तो फ्रेंड्स डाई सोडियम EDTA को हम क्यों कंसिडर नहीं करते या फिर लेस प्रेफर्ड माना जाता है, क्योंकि ये करता है alteration in pH, altered pH cause करता है ये। ओके फ्रेंड्स, तो मोस्ट प्रेफर्ड जो हमारा नॉर्मली वाइल्स में हमें मिलता है वो के टू EDTA होता है, डाई पोटेशियम EDTA होता है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching, have an awesome day.